Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज इस Video में हम NEET PG 21 के पोस्टपोन्ड के बारे में बात करेंगे। साथ ही साथ ये भी चर्चा करेंगे कि इन एग्जाम के पोस्टपोन्ड को देखते हुए जो नीट यूजी 21 के एस्पिरेंट हैं उनको बिल्कुल भी डिस्ट्रैक्ट नहीं होना चाहिए। तो सबसे पहले हम पीजी 21 एग्ज़ाम की बात करें तो ये जो पीजी 21 का एग्ज़ाम 18 अप्रैल 21 को होना था और उसके एडमिट कार्ड 14 अप्रैल 21 को रिलीज हो चुके थे, वो नीट पीजी 21 का एग्ज़ाम पोस्टपोन हो चुका है। नीट पीजी का exam national board of examination यानी एनबीई द्वारा कंडक्ट करवाया जाता है। ये जानकारी आपको हेल्थ मिनिस्टर डॉक्टर हर्षवर्धन के ट्विटर हैंडल पर मिलेगी। उन्होंने इसके लिए ऑर्डर की कॉपी को भी ट्वीट किया है। तो ये बिल्कुल ऑफिशियल अनाउंस हो चुका है कि NEET PG 21 exam postpone हो गई है। अभी न्यू डेट के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई है। नीट पीजी 21 को पोस्टपोन करने के लिए काफ़ी सारे डॉक्टर्स की डिमांड थी। छत्तीसगढ़ स्टेट ने तो डॉक्टर्स को इस परीक्षा में बैठने की परमिशन भी नहीं दी थी। अब ये जो एग्ज़ाम पोस्टपोन हो रहे हैं, जैसे बोर्ड एग्ज़ाम पोस्टपोन हो गए, नीट पीजी पोस्टपोन हो गया, तो इन सबसे नीट यूजी 21 एस्पिरेंट काफ़ी डिस्ट्रैक्ट हो रहे हैं। अभी से सोच रहे हैं कि नीट यूजी 21 भी पोस्टपोन हो जाएगा और कुछ तो ये कैलकुलेशन लगाकर बैठ चुके हैं कि बोर्ड की एग्ज़ाम की डेट जून में डिसाइड होगी तो इतना टाइम एग्ज़ाम कंडक्ट करने में लगेगा, इतना समय नीट के लिए चाहिए। और काफ़ी स्टूडेंट ने तो ये सोचकर स्टडी भी कम कर दी होगी कि नीट यूजी 21 पोस्टपोन तो हो ही जाएगा, बाद में डेट डिसाइड होगी तब पढ़ लेंगे। तो ऐसे नीट एस्पिरेंट अपने फ्यूचर को बर्बाद कर रहे हैं और समय को भी बर्बाद कर रहे हैं। देखिए, नीट 21 का एग्ज़ाम 13 सितंबर को हुआ था, तो उस समय भी पोस्टपोन्ड के लिए काफ़ी हल्ला हुआ था। काफ़ी सारे स्टूडेंट तो स्टडी छोड़कर बैठ ही गए थे कि ये तो अभी पोस्टपोन्ड होना ही होना है, क्योंकि काफ़ी सारे इसमें काफ़ी सारे लोग इन्वॉल्व हो चुके थे पोस्टपोन करने के लिए, मगर एग्ज़ाम सही समय पर हुआ। तो मेरा ये कहने का मतलब है कि ये नीट यूजी 21 का एग्ज़ाम 1 अगस्त को ही होगा, क्योंकि अभी बहुत समय बाकी पड़ा है। ये एग्ज़ाम जो पोस्टपोन्ड हो रहे हैं इनकी डेट बिल्कुल ही नज़दीक आ चुकी थी, इसलिए पोस्टपोन्ड हुए हैं। तो आपने ज़्यादा कुछ नहीं सोचते हुए एक अगस्त के अकॉर्डिंग ही प्रिपरेशन करना है। अभी जल्द ही नीट 21 के लिए एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। तो इस Video में बस इतना ही। नई अपडेट के साथ नए Video में आपसे फिर मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद।